हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के course BA honours applied psychology के eligibility Criteria के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप इस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको कौन सा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चूज़ करना है, ये मैं आपको eligibility Criteria बता रहा हूँ जो कि 2022 प्रोस्पेक्टस में लिखा हुआ है। सेमी eligibility Criteria रहेगा 2023 में, बाकी नया प्रोस्पेक्टस जैसे रिलीज़ होगा वो भी आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। तो अभी के लिए ध्यान रखें, आपको ये तो eligibility Criteria रहने ही वाला है। तो देखिए क्या eligibility Criteria था। Any one language from list A, तो लिस्ट ए से आपको एक लैंग्वेज चूज़ करनी थी। List A B one B two क्या है अभी मैं आपको दिखा दूंगा। लिस्ट ए में सारी की सारी लैंग्वेज मेंशन है, तो उसमें से आपको कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ करनी है। दो सब्जेक्ट्स और आपको चूज़ करने हैं जो कि लिस्ट बी वन से होने चाहिए, और एक सब्जेक्ट्स आपको और चूज़ करना है जो कि लिस्ट बी वन से भी हो सकता है और लिस्ट बी टू से भी हो सकता है। ठीक है, तो टोटल आपको चार सब्जेक्ट चूज़ करने हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब ये चार सब्जेक्ट कौन से होंगे, ये वही सब्जेक्ट्स होंगे जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े हैं। अभी मैं आपको वो भी चीज़ें दिखाता हूँ, सारी चीज़ें। साथ में ये भी देख लीजिए कौन कौन से कॉलेज जो है B honours applied psychology offer करें। Shri Aurobindo college, Vivekananda, doctor Bhimrao Ambedkar college, Gargi, Ramanujan और S P M, Shyam Prasad Mukherjee college women. चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब list A B one B two ये क्या है। चलिए इसको भी देख लीजिए ताकि आपको एक एक करके मैं सारे डाउट्स आपके क्लियर कर दूंगा। ये रहा लिस्ट ए, यहाँ पर आपको जो है सारी लैंग्वेज दी हुई है, इसमें से आपको कोई एक लैंग्वेज चूज़ करनी है। ठीक है, नेक्स्ट लिस्ट बी वन और लिस्ट बी टू, यहाँ से आपको दो तो चूज़ करने ही पड़ेंगे और एक सब्जेक्ट और आपको चूज़ करना है, चाहे यहाँ से चूज़ कर लीजिए या फिर यहाँ से चूज़ कर लीजिए, यानी यहाँ से आप तीन चूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप एलिजिबल हो जाएंगे। लेकिन अगर यहाँ से आपने सिर्फ एक चूज़ करा और यहाँ से दो चूज़ कर लीजिए, अब आप एलिजिबल नहीं हैं। यहाँ से आपने तीन चूज़ कर लिए, यहाँ से भी एक चूज़ कर लिए, आप एलिजिबल हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, लेकिन एक ज़रूरी और चीज़, जो भी सब्जेक्ट्स आप चूज़ करेंगे लिस्ट बी वन से या फिर लिस्ट बी टू से, ये वही सब्जेक्ट्स होने चाहिए जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ ने eligibility Criteria में यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में ये बात जो है बताया गया है। पॉइंट नंबर थ्री में candidate must appear in CUET in only those subjects in which he or she has pass class twelfth. तो आपको दूसरे सब्जेक्ट्स नहीं लेने, नहीं तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। ठीक है, बाकी और कुछ अपडेट्स आएगा या फिर कुछ क्राइटेरिया चेंज होगा 2023 में तो वो आपको अपडेट कर दिया जाएगा वीडियो बना के। Thank you.